अस्सलाम वालेकुम, मैं UmairMuneer आज की ताज़ा क्रिप्टो न्यूज़ को लेकर ilmeaalim के चैनल पे हाजिर हूँ। अभी सबसे पहले बात की जाए तो आज है 5 सितंबर 2021 और सबसे पहले अगर बिटकॉइन की 4 आवर टाइम पीरियड में बात की जाए तो कल के दिन में काफ़ी देर जो बिटकॉइन है वो फिफ्टी थाउजेंड डॉलर प्लस ही रहा है और अगर अभी की बात की जाए तो अभी तकरीबन forty nine thousand eight hundred dollar के ऊपर ट्रेड हो रहा है। तो काफ़ी अच्छी इंडिकेशन दिखाई है कल बिटकॉइन ने और अगर अब देखा जाए तो फिफ्टी वन थाउजेंड डॉलर्स के ऊपर से जो अपनी जो नई रेजिस्टेंस बनाई है उसके टच करके अब वापस नीचे आया है और अब हम लोग देखेंगे कि फिर से दोबारा थोड़ी देर के लिए जो सा है साइड बाय साइड रन दिखाएगा और फिर देखते हैं कि कब तक जो है बिटकॉइन अपनी फिफ्टी वन थाउजेंड डॉलर्स की रेजिस्टेंस को तोड़ के और ज़्यादा ऊपर जाता है। और इसके अलावा अगर दूसरे ऑल्ट कॉइन्स की बात की जाए तो दूसरे ऑल्ट कॉइन्स ने भी काफ़ी अच्छा एक बुलिश रन दिखाया है। अगर सबसे पहले अगर मैं बात करता चलूँ ट्रस्ट वॉलेट के टोकन की, मतलब टी डब्ल्यू टी की, तो टी डब्ल्यू टी ने भी 4 आवर टाइम पीरियड पे काफ़ी अच्छा बुलिश रन दिखाया और इस वक्त अपने ऑल टाइम हाई जो कि वन पॉइंट सिक्स डॉलर्स के ऊपर है उसको टच किया है। तो टी डब्ल्यू टी एक ऐसा टोकन है कि जिसके अंदर मैं आपको लॉन्ग टर्म के लिए रिकमेंड कभी भी नहीं करूंगा, ठीक है, क्योंकि इसका कोई ऐसा यूज़ केस नहीं है, ठीक है। इससे पहले भी इसने अपना जो ऑल टाइम हाई बनाया था वन पॉइंट थ्री डॉलर्स के ऊपर, उसको टच करके काफ़ी ज़्यादा नीचे आया था। और लॉन्ग टर्म के लिए मैं आपको इसीलिए नहीं ये रिकमेंड करूंगा क्योंकि इसका कोई यूज़ केस नहीं नज़र आता। जैसे कि हम लोग जानते हैं कि अगर हम लोग ट्रस्ट वॉलेट के अंदर अगर किसी भी कोई की स्वैपिंग वगैरह करते हैं या उसको चेंज वगैरह करते हैं तो वहाँ पे भी हम लोगों को एज अ फीस जो है हम लोग बाइनेंस का जो, अ, स्मार्ट चेन टोकन है हम लोग उसको देते हैं एज अ फीस। तो चूंकि लॉन्ग टर्म में मतलब कि ये अच्छा काम करता नज़र नहीं आता तो लॉन्ग टर्म के लिए तो रिकमेंड नहीं है, लेकिन अब इसके अंदर ये है कि आप लोग शॉर्ट टर्म, अ, मतलब कि अपनी ट्रेडिंग वगैरह करके इसके अंदर से प्रॉफिट वगैरह निकाल सकते हैं। इसके अलावा बात करता चलो मैटिक की, तो मैटिक ने भी मतलब कि कल के दिन के मुताबिक बड़ा अच्छा एक बुलिश रन दिखाया है, one point seven dollar, one point seven six dollar को उसने टच किया है। तो मैटिक एक ऐसा टोकन है जो कि तब तक के लिए बहुत अच्छा है जबकि एथेरियम जो है एथेरियम अपना एथेरियम 2.0 लॉन्च नहीं कर देता, क्योंकि ये एक लेयर 2 प्रोजेक्ट है। और इसकी तरफ हम लोग देखेंगे कि ये जो है, अ, तब तक के लिए तो काफ़ी अच्छा रन दिखाएगा और हम लोग देखेंगे कि ये हो सकता है कि फ्यूचर में तकरीबन फाइव डॉलर्स को भी टच कर सकता है, लेकिन सिर्फ तब तक जब तक एथेरियम एथेरियम 2.0 के ऊपर लॉन्च नहीं हो जाता, ठीक है। और इसके लिए, अ, इसके अंदर आप लोग तब तक अंदर अपनी इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं और तब तक हम लोग जो है देखेंगे कि ये काफ़ी अच्छा बुलिश रन दिखाएगा। और एथेरियम 2.0 जैसा कि हम लोग जानते हैं कि अगले 1 से 2 साल के अंदर लॉन्च होगा, तो 1 से 2 साल के लिए अगर आप मैटिक के अंदर अपनी इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं तो तब तक आप इसके अंदर अपनी इन्वेस्टमेंट वगैरह कर सकते हैं। और इसके अलावा अगर मैं चलता चलूँ तो आईसीपी, तो इंटरनेट कंप्यूटर प्रोटोकॉल ने भी काफ़ी अच्छा एक बुलिश रन दिखाया है कल के दिन के मुताबिक, मतलब कि सिक्सटी फोर डॉलर से एटी टू डॉलर तक ये गया है। तो आईसीपी एक काफ़ी अच्छा प्रोजेक्ट था और हम लोगों ने देखा था कि, अ, तकरीबन पहले ये तकरीबन ट्वेंटी एट हंड्रेड डॉलर से नीचे डंप हुआ है और इन लोगों ने अपनी जो मार्केट है उसको खुद ही डंप किया था। इसकी मतलब कि काफ़ी प्रोजेक्ट भी काफ़ी अच्छा था और इसके अंदर इन्वेस्टमेंट जो थी लोगों की वो भी काफ़ी अच्छी थी। लेकिन अगर ये समहाउ अच्छा परफॉर्म दोबारा से करना शुरू कर देता है तो ये लॉन्ग टर्म के लिए काफ़ी अच्छा प्रोजेक्ट है, ठीक है। इसके अंदर आ, इसके अंदर आप लोगों को देखना अब ये है कि ये लोग मतलब कि हंड्रेड फिफ्टी डॉलर्स तक अगर ये चला जाता है तो हम लोग देख सकते हैं कि ये वापस थाउजेंड डॉलर्स को भी टच कर सकता है। तो लॉन्ग टर्म के लिए ये एक अच्छा प्रोजेक्ट हो सकता है, लेकिन क्योंकि हम लोग देख रहे हैं कि काफ़ी देर से ये काफ़ी साइड बाय साइड रन नहीं दिखा रहा था। अगर ये साइड बाय साइड रन को तोड़ के ऊपर चला जाता है तो लॉन्ग टर्म के लिए आप इसके अंदर अपनी इन्वेस्टमेंट वगैरह कर सकते हैं। और अगर आप लोग मतलब कि अपनी शॉर्ट टर्म प्रॉफिट वगैरह निकालना चाहते हैं, शॉर्ट टर्म ट्रेडिंग वगैरह कर सकते हैं, तो ये भी एक ऐसा प्रोजेक्ट है जो कि आपको शॉर्ट टर्म में काफ़ी अच्छा प्रॉफिट दे सकता है। इसके अलावा अगर बात करते चले फिल की, तो फिल टोकन ने भी काफ़ी अच्छा एक बुलिश रन दिखाया है कल के दिन के मुकाबले में, और तकरीबन सेवेंटी फाइव डॉलर से दो दिन में ही तकरीबन नाइन्टी सिक्स डॉलर तक गया है। तो फिल भी जो है एक काफ़ी अच्छा प्रोजेक्ट है, इसका जो टेक्नोलॉजी है वो काफ़ी एडवांस्ड है और काफ़ी एक अच्छा जो सोल्यूशन है वो प्रोवाइड कर रही है। तो लॉन्ग टर्म के लिए ये जो टोकन है मैं आपको रिकमेंड कर सकता हूँ। और अगर आप इसके अंदर सिर्फ शॉर्ट टर्म प्रॉफिट्स वगैरह निकालना चाहते हैं तो फिल भी एक ऐसा टोकन है जो कि आपको शॉर्ट टर्म में काफ़ी अच्छा जो प्रॉफिट है वो दे सकता है। तो उम्मीद करता हूँ आपको आज काफ़ी ज़्यादा आल्ट कॉइन्स ऐसे पता लग गए होंगे कि जिसके अंदर से आप शॉर्ट टर्म प्रॉफिट्स वगैरह निकाल सकते हैं। इसके अलावा अगर अब न्यूज़ की तरफ चलते चले तो सबसे पहले न्यूज़ आ रही है इंडिया से कि जहाँ पे इंडिया ने क्रिप्टो करेंसीज को जो रेगुलेट करना है उसके लिए काफ़ी अच्छी एक पॉलिसी है वो अपनाई है। अब इंडिया ने क्या किया है कि इंडिया ने तकरीबन तमाम ही जो क्रिप्टो करेंसीज है उनको रेगुलेट नहीं किया या उनको अपने कंट्री के अंदर काम करने की जो इजाज़त है वो नहीं देगा इंडिया, बल्कि क्या करेगा तमाम ही जो क्रिप्टो करेंसीज है उनको देखेगा और उनमें से जिस चीज़ की जो टेक्नोलॉजी है वो सबसे बेहतरीन होगी और मतलब कि जो टेक्नोलॉजी में काफ़ी ज़्यादा एडवांस होगा, सिर्फ उन क्रिप्टो करेंसीज को अपने कंट्री के अंदर रेगुलेट भी करेगा और उनके अंदर लोगों ने अगर काम वगैरह करना है तो उसकी भी इजाज़त देगा। तो ये जो बाकी जो कंट्रीज है ना उनके लिए बहुत अच्छा होगा कि इससे हम लोगों को ये पता लग जाएगा कि कौन कौन से ऐसे टोकन्स हैं जिनकी टेक्नोलॉजी काफ़ी अच्छी है और जिनके अंदर अगर हम लोग अपनी इन्वेस्टमेंट करते हैं तो उनका हमें सिर्फ और सिर्फ प्रॉफिट ही होगा लॉन्ग टर्म के अंदर, ठीक है। शॉर्ट टर्म के अंदर ऑफकोर्स जैसा कि हम लोग जानते हैं उसकी वैल्यूज वगैरह नीचे आ सकती हैं। तो ये जो कदम है इंडिया की तरफ से, ये बाकी जो कंट्रीज़ के क्रिप्टो होल्डर्स हैं उनके भी काफ़ी ज़्यादा प्रॉफिट दे सकता है और मतलब इससे ये फ़ायदा होगा उन लोगों को कि वो लोग सिर्फ उन टोकन्स के अंदर जो कि इंडिया के अंदर रेगुलेट होते हैं और इंडिया उनके अंदर काम वगैरह करना शुरू करता है, सिर्फ उनके अंदर अपनी जो इन्वेस्टमेंट है वो भी कर सकता है और उनके अंदर ट्रेडिंग वगैरह करके काफ़ी अच्छा जो प्रॉफिट है वो भी जनरेट कर सकता है। तो इसके अंदर ऑफकोर्स इंडिया को टाइम वगैरह तो लगेगा, लेकिन जब ये एक बार हो जाएगा तो तब हम लोग देखेंगे कि काफ़ी ज़्यादा जो दूसरे कंट्रीज़ के क्रिप्टो होल्डर्स हैं वो लोग इससे बहुत अच्छा फ़ायदा उठा सकेंगे। इसके अलावा अगर बात करते चले रिपल और एसईसी का जो फड्डा चल रहा है उसकी, तो इससे पहले मैं आपको एक काफ़ी पुरानी जो एसईसी की न्यूज़ है वो शेयर करता चलूँगा जो कि 2018 की है कि जहाँ पे एसईसी के जो उस वक्त के जो चेयरमैन थे, मतलब कि बिल हिनमैन, इन्होंने कहा था कि ईथर जो है वो सिक्योरिटी नहीं है, ठीक है। अब ये इस न्यूज़ को आपने देखना है और इसके बाद आपने जो रिपल ने क्या स्ट्रेटजी अपनाई है वो अगर मैं आपको बताता चलूँ तो यहाँ पे रिपल ने स्ट्रेटजी ये अपनाई है कि एसईसी ने इस सेक्शन के तहत कहा था कि ईथर और बिटकॉइन जो हैं वो सिक्योरिटीज़ हैं। तो ये एक बहुत ज़बरदस्त मूव है जो कि रिपल ने चलाया है। तो इसकी वजह से एसईसी का जो केस है वो बहुत ज़्यादा कमज़ोर हो चुका है जजेस के सामने में। मतलब कि जजेस भी अब कह रहे हैं कि ये जो क्वेश्चन था ये काफ़ी अमेजिंग मूव था और ये ये बात साबित कर रहा है कि एसईसी जो है वो अपनी ही बात के ऊपर पक्का कायम नहीं है। मतलब कि वो पहले क्रिप्टो करेंसीज को कह देता है कि वो सिक्योरिटीज़ हैं और बाद में खुद ही वो कह देता है कि ये क्रिप्टो करेंसीज जो है ये सिक्योरिटीज़ नहीं है। तो इसकी वजह से रिपल को काफ़ी अच्छा एक एज मिल गया है और हम लोग देखेंगे कि अब रिपल के जो चांसेस हैं वो ये केस जीतने में काफ़ी ज़्यादा हो गए हैं। तो देखते हैं कि क्या फैसला आता है और अगर रिपल ये केस जीत जाता है तो रिपल की जो वैल्यू है वो काफ़ी ज़्यादा ऊपर जा सकती है। इसके अलावा अगर मैं न्यूज़ शेयर करता चलूँ तो न्यूज़ आ रही है जापान से कि जहाँ पे जापान का जो फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन है एसबीआई, उन्होंने क्रिप्टो करेंसी के अंदर इन्वेस्ट करने के लिए जो फंड्स है उनको लॉन्च कर दिया है। तो ये काफ़ी अच्छी एक न्यूज़ है और इसके अंदर हम लोग देखेंगे कि काफ़ी ज़्यादा तादाद में जो इन्वेस्टमेंट्स हैं, मतलब कि मिलियंस ऑफ येंस, मतलब कि जो कि जापान की लोकल करेंसी है, वो इन्वेस्ट होंगे डिफरेंट क्रिप्टो करेंसीज के अंदर, जिसके अंदर इथेरियम, बिटकॉइन, रिपल वगैरह शामिल है। और रिपल का जैसे मैंने आपको ऑलरेडी बताया कि जापान के अंदर काफ़ी ज़्यादा फेमस है रिपल, तो इसकी वजह से हम लोग देखेंगे कि रिपल के अंदर काफ़ी ज़्यादा इन्वेस्टमेंट आएगी अगले चंद महीनों के अंदर, मतलब कि नवंबर के अंदर, क्योंकि इन लोगों ने इन्वेस्टमेंट वगैरह करना शुरू करनी है तो नवंबर के अंदर रिपल के अंदर काफ़ी ज़्यादा अच्छी एक इन्वेस्टमेंट आएगी और उसकी वजह से रिपल की जो वैल्यू है वो काफ़ी ज़्यादा ऊपर जा सकती है। तो अगर आप रिपल के अंदर नवंबर के अंदर अपनी इन्वेस्टमेंट करते हैं और नवंबर के अंदर अगर आप ट्रेडिंग करना चाहें तो काफ़ी अच्छा एक प्रॉफिट जो है वो आप जनरेट कर सकते हैं। और इसके अलावा अगर मैं लास्टली न्यूज़ शेयर करता चलूँ बाइनेंस की, तो बाइनेंस की तरफ से फिर से कोई अच्छी न्यूज़ नहीं आ रही है। और साउथ अफ्रीका के फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन ने अपने लोगों को बताया है कि बाइनेंस जो है वो कंट्री के अंदर इलीगली तौर पे काम कर रही है, मतलब कि बाइनेंस के पास कोई रेगुलेशंस नहीं है और वो कंट्री के अंदर रजिस्टर नहीं है। और मैं फिर से आपको रिकमेंड करूंगा कि आपको जो अपने फंड्स हैं वो डिफरेंट एक्सचेंजेस के अंदर आपको ट्रांसफ़र कर देने चाहिए और सेफ रह के आपको अपने जो फंड्स हैं उनके साथ काम वगैरह करना चाहिए। तो उम्मीद करता हूँ आपको आज का न्यूज़ बुलेटिन अच्छा लगा होगा। कल तक के लिए इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफिज़।